हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है राहुल शर्मा, आपके मेरे यूट्यूब चैनल tech keen में बहुत ही ज़्यादा स्वागत है। आज मैं आपको Huawei का mate X2 के बारे में बताऊंगा, उसकी सारी चीज़ें बताऊंगा कि वो कब LAUNCH DATE होगी उसकी, उसके सारी SPECIFICATION के बारे में बताऊंगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हाँ, तो सबसे पहले मैं आपको इसकी SPECIFICATION के बारे में बता देता हूँ। तो सबसे पहली बात आती है स्क्रीन के बारे में। जैसा कि आप सबको पता होगा कि एक foldable phone है, तो इसकी वजह से इसके अंदर एक प्राइमरी स्क्रीन है और एक सेकेंडरी स्क्रीन है। प्राइमरी स्क्रीन का रेजोल्यूशन है वो मैं आपको बता देता हूँ। ये जो इसका साइज है वो है आपको 8.0 इंच का इसका साइज मिल जाएगा प्राइमरी स्क्रीन का, और जो सेकेंडरी स्क्रीन है उसका आपको मिलेगा 6.45 इंच का उसका साइज मिलेगा। तो ये काफ़ी बड़ा phone होने वाला है, आप इसको एज ए टैबलेट भी यूज कर सकते हैं। अब मैं आपकी इसको कैमरे के बारे में बता देता हूँ आपको। इसके अंदर आपको बैक साइड में क्वाड कोर कैमरे का सपोर्ट मिल जाएगा, उसके मैं आपको मेगापिक्सल बता देता हूँ। जो प्राइमरी कैमरा है वो आपको 50 मेगापिक्सल का मिलेगा। उसके बाद जो टेलीफोटो वाला लेंस है वो आपको मिल जाएगा 8 मेगापिक्सल का। फिर अल्ट्रा वाइड वाला मिलेगा आपको 16 मेगापिक्सल का, और उसके बाद मिलेगा आपको 12 मेगापिक्सल का। इसके साथ मैं आपको बता देता हूँ, जब आप बैक कैमरे से आप वीडियो रिकॉर्ड करेंगे तो आपको 30 एफ पी एस का और 60 एफ पी एस का दोनों का आपको सपोर्ट मिल जाएगा। तो काफ़ी अच्छी बात है जो वीडियो क्रिएट करते हैं उनके लिए। अब मैं इसके फ्रंट कैमरे के बारे में आपको बता देता हूँ। इसके अंदर आपको 60 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिलेगा, जो कि काफ़ी अच्छा है, लेकिन थोड़ा और ज़्यादा होता तो बेटर रहता। अब इसके प्रोसेसर के बारे में आपको बता देता हूँ। इसके अंदर आपको किरिन का 9000 प्रोसेसर मिल जाएगा, जिसको मैंने स्नैपड्रैगन 888 के साथ कंपेयर करा है। मैं उसको चार्ट दिखा देता हूँ आपको कि ये किस किस चीज़ों में उससे आगे है या फिर हर चीज़ों में पीछे, जो भी चीज़ें मैं आपको दिखा देता हूँ। उससे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि जो स्नैपड्रैगन का 888 है ये सबसे लेटेस्ट प्रोसेसर है स्नैपड्रैगन का, जो कि फ्लैगशिप फ़ोनों में यूज़ होता है। मतलब इससे ऊपर अभी कोई नहीं आया है स्नैपड्रैगन 888 से, तो उसके साथ मैंने इसको कंपेयर करा है। तो आप ये चार्ट देखिए, जैसा कि आप देख रहे हैं कि Kirin 9000 स्नैपड्रैगन 888 से हर चीज़ में पीछे है, लेकिन इतना भी पीछे नहीं है। तो आप ये कह सकते हैं कि ये बहुत अच्छा प्रोसेसर है कि स्नैपड्रैगन 888 के साथ भी कंपेयर करने लायक है ये। मतलब अच्छा प्रोसेसर, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी इसके अंदर, गेमिंग वगैरह किसी चीज़ में कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब मैं आपको बता देता हूँ, ये एंड्रॉइड 10 पे रन करती है और इसका जो ई एम यू आई है वो 11 है। तो अब इसके बाद मैं इसके जो बैटरी की बात करता हूँ, तो इसके अंदर आपको चार हज़ार चार सौ एम एच की बड़ी बैटरी मिल जाएगी और उसके साथ आपको 66 वोल्ट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिल जाएगा। मतलब बैटरी भी अच्छी है और उसके साथ साथ अगर आपको 66 वोल्ट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाए तो सोने पे सुहागे वाली बात होती है। ये एक फाइव जी phone है, तो मतलब फ्यूचर प्रूफ phone है, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। आने वाले फाइव जी का ज़माना है, उसमें आपको ये phone आराम से आप यूज़ कर सकते हैं, तो उसके साथ आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। मैं इसके आपको बता देता हूँ, जो फिंगरप्रिंट है वो इसका साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट है। मेरे को इसके अंदर एक बेकार चीज़ लगी कि इन्होंने 3.5 एम एम का जैक इसमें से हटा दिया है। तो जो लोग इसको परचेज करें वो एक बात ध्यान रखना कि इसके अंदर 3.5 एम एम का जैक नहीं मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दिया। मैं LAUNCH DATE बता देता हूँ।
रूमर के हिसाब से बताया जा रहा है कि जो फरवरी में 22 फरवरी 2021 को ये फ़ोन आप सभी ग्राहकों को देखने को मिल जाएगा। मतलब यही है कि इसी मंथ में आपको 22 तारीख को ये फ़ोन आप सबको देखने को मिल जाएगा। तो इसके LAUNCH DATE के बारे में मैंने सारी SPECIFICATION बता दी, LAUNCH DATE बता दी। तो अब आप बताइए कि आप इसका इंतज़ार कर रहे थे या फिर नहीं कर रहे थे, क्या चीज़ आपको इस फ़ोन के अंदर अच्छी लगी और क्या चीज़ बेकार लगी, सारी चीज़ें आप कमेंट सेक्शन में लिख देना। बस आज के लिए इतना ही। अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आज के लिए इतना ही। जय हिंद।